Renault अगर अपनी सबसे सस्ती पेट्रोल कार के ईवी वर्जन को इंडिया में लॉन्च करता है, तब इस कार को कंपटीशन देने के लिए टाटा के लिए भी काफ़ी डिफिकल्ट रहने वाला है, क्योंकि जो भी EV cars under ten lakhs launch होने वाली है उनका साइज भी काफ़ी कम है और वो एक प्रॉपर फाइव सीटर कार भी नहीं है। लेकिन Renault Kwid ईवी हर तरह से एक proper budget five seater EV car है, जो कि ड्राइविंग रेंज और स्पेस में हर तरह से ही प्रैक्टिकल रहने वाली है। तो आज बात करेंगे Renault Kwid ईवी की लॉन्चिंग और फाइनल प्राइस के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं कार के डिजाइन के बारे में। कार के फ्रंट में आपको एलसीडी टाइप डीआरएल सेटअप देखने के लिए मिलता है और नीचे low set headlamps with redesigned grille. Car के बम्पर को भी पहले से ज्यादा स्टाइलिश डिजाइन में अपग्रेड किया गया है। साथ ही आपको एलईडी हेडलैम्प्स भी मिलते हैं। कार की जो साइड प्रोफाइल है वो भी ओल्ड क्विड से काफी सिमिलर ही रहने वाली है, लेकिन एलॉयज का डिजाइन आपको एकदम न्यू लुक के अंदर देखने के लिए मिलेगा। कार का जो रियर लुक है वो भी ओल्ड क्विड से काफी सिमिलर ही रहने वाला है। रियर बम्पर पे आपको बस कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस ही देखने के लिए मिलेंगे। कार के इंटीरियर में आपको 8 इंचेस का एलईडी इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने के लिए मिलता है और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ईवी वर्जन के लिए थोड़ा सा ज्यादा अपग्रेडेड इस कार के लिए आपको मिलेगा, जो कि पहले से ज्यादा कार की डिटेल्स को शो करेगा। वहीं सेफ्टी फीचर्स में आपको एबीएस प्लस ईएसपी भी मिलने वाला है। वहीं अगर सेफ्टी रेटिंग्स की बात करें तो क्विड के ओल्ड वर्जन ने भी काफी खराब परफॉर्म किया था, पर उसके बाद भी कार काफी अच्छे नंबर्स में सेल हुई है। लोअर सेफ्टी रेटिंग्स के साथ और भी कार्स इंडियन मार्केट में अवेलेबल हैं, पर फिर भी उन कार्स की सेल्स काफी ज्यादा है क्योंकि उन कार्स का माइलेज भी काफी अच्छा है। Renault Kwid ईवी की टॉप स्पीड को भी कंपनी ने मैक्सिमम 100 किलोमीटर पर आवर पर ही लॉक किया हुआ है। उससे कार की ड्राइविंग रेंज भी अच्छी रहेगी और पैसेंजर्स थोड़ा सेफ भी रहेंगे। सेफ्टी रेटिंग्स में चाहे 5 स्टार कार हो या फिर 1 स्टार कार हो, आपको कोई भी नहीं बचा पाएगी अगर आप ज़्यादा ही ओवर स्पीडिंग करेंगे। इसीलिए कार को हमेशा स्पीड लिमिट्स के अंदर ही ड्राइव करना चाहिए। अब अगर कार की ड्राइविंग रेंज और परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो इस ईवी कार में 26 किलोवाट के बैटरी पैक को यूज़ किया गया है, जो आपको मैक्सिमम 250 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज दे सकता है। इस बैटरी पैक के साथ ये ईवी कार 44 एचपी की पावर और 125 एनएम तक का टॉर्क जनरेट कर सकती है। तो ओवरऑल कार अपने प्राइस के हिसाब से काफ़ी सही है। इस कार की जो लॉन्चिंग है वो आप 2023 में एक्सेप्ट कर सकते हैं रेनॉल्ट डस्टर के फेसलिफ्ट को लॉन्च हो जाने के बाद। कार का जो प्राइस है वो 7 से 9 लाख रुपए के बीच में रह सकता है। फिलहाल रेनो के पास काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है एक फ्यूचर सेगमेंट में एंट्री करने के लिए और अपनी इमेज को अच्छा बनाने के लिए। अब देखना यह है रेनो इस अपॉर्चुनिटी को कितनी जल्दी समझ पाता है, क्योंकि 2 या 3 कार के ऊपर पूरी कंपनी मार्केट में ज्यादा टाइम तक सर्वाइव नहीं कर पाएगी। इसीलिए क्विड ईवी को कंपनी को जल्दी से जल्दी ही लॉन्च करना चाहिए। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और कार पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।